So, Hello and Namaskar दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत हैं आपका आपके अपने YouTube चैनल पर और आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Instagram के एक problem के solution के बारे में देखिए गाईज, जब आप Instagram पर login करने के लिए जाते हैं जैसे कि मैंने ये login करने की कोशिस करता हूँ, continue as a prince तो हमारे सामने कुछ इस परकार का ये error शोख हो जाता है An unknown network error had occurred, जैसे कि आप इस error को पढ़ सकते हैं, यहाँ पर आपको बताया गया है ये error हमें network की problem की वज़े से आता है इसमें कुछ भी छिपा हुआ नहीं है guys, आप यहाँ पर clearly देख सकते है An unknown network error, ये शिर्फ network का ही error है और आप इसे दूर कैसे करेंगे इस वीडियो में आपको कुछ steps बताने वाला हूँ, जिनको अगर आप follow करेंगे तो इस समसरे निजाब पासकते हैं उसके लिए guys, हमें आ जाना होगा अपने mobile की home screen पर Home screen पर आजाने के बाद guys, हमें check करना है अपने internet connections को देखे guys, हम check कर लेते हैं अपने internet connections को यहाँ से देखे हमारा mobile data भी होना है और हमारा जो wifi या वो भी connect है अगर guys, आपके internet की विज़े से ये problem आती है, तो आपको क्या करना है एक बार aeroplane more को यहाँ से enable कर देना है कुछ second के बाद इसको आपको दुबारे से tap कर देना है जिससे क्या होगा, अगर network में कोई problem आ रही होगी, internet के अंज़े कोई problem होगी तो वो हट जाएगी तो वो यह करने के बाद आपको दुबारे से अपने instagram पर login करके देख लेना है अगर आपकी problem solo होती है तो ठीक है नहीं तो आपको next step के और बढ़ जाना है उसके लिए guys आपको क्या करना है, दुबारे से setting के अंदल जाना है और यहाँ पर आपको एक option मिलेगा additional setting का यह छोटी सी setting है guys मैं आपको बताना जरूरी समझता हूँ आप यहाँ पर देख लीजिए time and date का जो automatic है option को आपको on रखना है और नीचे आप देख सकते automatic time zone इसको भी आपको on रखना है कई बार problem इसके कान भी आ जाती है यह करने के बार guys आपको आ जाना है apps पर आपको जाना है फिर manage apps में यहाँ पर आपको instagram को type कर लेना है देखे guys आपको सामने instagram का यह option आ जाता है आपको इस पर tap कर लेना है tap कर लेने के बार आपको यहाँ से कर देना है इसका clear catcher और clear data clear catcher, clear data कर देने के बार guys आपको यहाँ पर एक बार permissions को देख लेना है आपको सभी permissions को यहाँ पर own रखना है फिर आजाना है back और आपको district data usage को भी चेक कर लेना है यह दोनों हमारे own होने चाहिए और यहाँ से इसे okay कर देना है यह setting कर देने के बाद आपको आजाना है back back आजाने के बाद guys आपको अपने mobile को कर देना है restart या एक बार आपको अपने internet connection को यहाँ से off करके on कर देना है यह सब कर देने के बाद guys देखिए हम दुबारे से instagram को login करने की कोशिस करते हैं अब हम देखते हैं यहाँ से login करते हैं continue as a prince कुमार तो देखे guys हमारे यह ID है यह login यहाँ पर हो चुकी है हमें इस परकार का इस बार कोई भी error show नहीं हुआ तो guys आज इस वीडियो में मैं आपको आपको अपको इस इतना ही बताना था अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी फाइदेवर लगी तो please हमारे चैनल को subscribe कर देना और वीडियो को like कर देना तो मिलते हैं एक नई वीडियो में till then bye bye friends